हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का DEV STUDY CENTRE पर। इस वीडियो पर हम लोग डिस्कस करेंगे कि Ctet exam जो आपका नोटिफिकेशन आया हुआ है और जो 2024 के लिए दिसंबर में इसका एग्ज़ाम होने वाला है, डेट भी दिया हुआ है, तो कितना मार्क पास मार्क है, कितना मार्क्स लाएंगे कि आप पास हो जाएंगे Ctet exam, साथ में अलग-अलग कैटेगरी भी दिया हुआ है। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो DEV STUDY CENTRE को सब्सक्राइब जरूर करें और लाइक जरूर करें। तो देखिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देख सकते हैं कि ये Ctet exam मैंने लिखा हुआ है और आपका जो अलग-अलग कैटेगरी है, सबसे पहला जो कैटेगरी आपका यहाँ पर स्क्रीन पर दिख रहा होगा जनरल, जो अनरिजर्व, अनरिजर्व जो है आपका कैटेगरी है वो आपका 90 आउट ऑफ 150, मतलब 150 मार्क्स में से आपका 90 मार्क्स जो है आपका जनरल को लाना है, जो आपका 60% होता है। अगर आप 60% ले आते हैं, 90 मार्क्स ले आते हैं तो आप CTET में क्वालिफाई हैं। इसी तरह का आपका OBC जो है, चाहे आप BC 1 में हैं या BC 2 में हैं, दोनों OBC में ही आएगा, अदर बैकवर्ड कास्ट, उसमें आपको 82 मार्क्स लाना पड़ेगा 150 में से, और ये होता है आपका 55 मार्क्स, आपका 55% होता है। तो अगर आप 82 ले आते हैं तो आप क्वालिफाई हैं। दूसरा आपका, अगर आप SC में हैं या ST category में आते हैं तो आपको भी 82 मार्क्स लाना पड़ेगा और आपका 150 में से ये 55 होता है। EWS भी अगर आप हैं तो भी 82 मार्क्स आपका, अ, लाना पड़ेगा और 150 में से आपको लाना पड़ेगा। तो जनरल के 90, बाकी 82 मार्क्स है। और इसमें आपको मालूम होना चाहिए कि CTET में आपको नेगेटिव मार्किंग नहीं रहती है, आप पूरे 150 क्वेश्चन को अटेंड कर सकते हैं और 150 का 50 क्वेश्चन आप पूरा बना सकते हैं, नेगेटिव मार्किंग नहीं रहती है। तो इसमें थोड़ा मैं आपको डिस्कस करूंगा कि अगर 90 मार्क्स लाने के क्या फ़ायदे हैं। अगर आप 90 मार्क्स लाते हैं या 90 से अबव लाते हैं तो क्या इसका फ़ायदा क्या है। तो देखिए, इसमें फ़ायदा यही है कि अगर आप किसी अदर स्टेट में अप्लाई करते हैं, अगर आप बिहार यूपी में अप्लाई करते हैं तो आपको वहाँ पर जनरल में फाइट करना पड़ेगा, तो उसमें आपको 90 मार्क्स आपका देखा जाएगा, 90 मार्क्स देखा जाएगा। अगर आप 90 मार्क्स नहीं लाए, अगर आप 89 भी अगर मार्क्स लाएँ तो आपको वहाँ से निकाल दिया जाएगा। अब हाल ही में बिहार का जो टीचर एग्ज़ाम हुआ, कई सारे स्टूडेंट जो जिनका 89 या 88 मार्क्स था, लेकिन वे अलग स्टेट से आए हुए थे तो उनको वहाँ से निकाल दिया गया। तो इसीलिए अगर आपको अदर स्टेट में भी जॉब करना है तो आपको कम से कम आपको 90 नंबर तो लाना ही है। जनरल कैटेगरी का मार्क्स आपको लाना काफ़ी ज़रूरी है। अगर नहीं लाते हैं तो फिर आपको दिक्कत होगा, मतलब आप एलिजिबल ही नहीं है अदर स्टेट के लिए, तो 90 लाना जरूरी है। तो हमेशा टारगेट को अपना 90 से ऊपर रखिए, 100 से ऊपर टारगेट रखिए। अगर आपको <clears throat> फर्स्ट अटेम्प्ट में कैसे 100 से ऊपर इसको लाना है तो आप मेरा YouTube channel Dev study centre पर जाके देख सकते हैं। मैंने पेपर वन और पेपर टू के लिए किस तरह से 100 मार्क्स से ऊपर लाना क्लियर स्ट्रेटजी को डिस्कस किया है। अगर आप उसको देखेंगे तो आपको क्लियर कट कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा आपका कि किस तरह प्लानिंग से 100 से ऊपर मार्क्स लाया जा सकता है। तो साथ ही में अगर मान लीजिए आप OBC, ST, SC इस तरह का मान लीजिए OBC में 82 लाते हैं तो इसमें भी ये होता है कि आपका, आपको OBC का सर्टिफिकेट भी आपको बना कर रखना पड़ेगा, वो भी सेंट्रल लेवल का, क्यों जो सेंटर का वैकेंसी अगर कोई भी NVS आता है या आपका KVS आता है और अगर आपने OBC में मान लीजिए आपने पास किया है तो आपको OBC का सर्टिफिकेट आपको बना कर रखना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पर वो डिमांड करेंगे। और स्टेट में अपना स्टेट का OBC आपको तो बनाना ही पड़ेगा किसी की, क्योंकि जॉब में रिजर्वेशन के लिए आपको नियोजन का जो नियोजन के लिए आपको OBC का सर्टिफिकेट हर जगह मांगा जाता है, तो आपको OBC का सर्टिफिकेट पहले से बना कर रखना पड़ेगा, तो वो आपको दिक्कत नहीं होगी और आपको उसका रिजर्वेशन का फ़ायदा मिलेगा। साथ ही में अगर आप CTET का तैयारी कर रहे हैं और आपको काफ़ी कुछ दिक्कत हो रही है तो आप YouTube चैनल मेरा DEV STUDY CENTRE को फॉलो कर सकते हैं। साथ ही में टेलीग्राम चैनल जो है आपका DEV STUDY CENTRE है, वहाँ पर आपको नोट्स, साइंस के नोट, आपका साइंस का नोट शेयर किया हुआ है, साथ में आपका CDP का नोट भी मैंने शेयर किया हुआ है, SST का नोट भी जो आपका है, SST का नहीं, EVS का, EVS का भी नोट्स मैंने वहाँ शेयर किया हुआ है, जो आपका वन टू फाइव के अंतर आता है। तो सारे नोट्स शेयर किए हुए हैं, आपको काफ़ी हेल्पफुल होगा। अगर उस नोट्स को आप प्रिंट कर निकालते हैं और उनको पढ़ते हैं तो बार बार रिवाइज करेंगे तो CTET आपका इजी से फर्स्ट अटेम्प्ट में निकल जाएंगे। तो CTET में जो है नॉर्मली आपका जो 150 क्वेश्चन रहता है, 150 में रहता है, 150 मिनट का रहता है। आपको प्रॉपर प्लानिंग के साथ अगर आप तैयारी करते हैं तो आपका 80 मतलब 90 मार्क्स से ऊपर आपका कम नहीं आएगा, लेकिन पढ़ाई मेहनत करनी पड़ेगी, कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। तो इसी तरह के वीडियो के लिए आप DEV STUDY CENTRE से जुड़े रहिए। मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ। Thank you so much.